नमस्कार दोस्तो दरोगजी.com पर आप सबका स्वागत है मैं हूँ विभा दोस्तो जीमेल का इस्तेमाल लगबग आजकर सभी लोग करते हैं और इसमें भी काफी सारे कमाल के फीचर हैं जिसे आप आसानी से इस्तेमाल भी कर सकते हैं पर इसमें कुछ simple tricks भी हैं जिसकी मदस से आप और भी आसानी से Gmail का इस्तेवाल कर पाएंगे तो आईए देखते हैं कि ये simple tricks कौन-कौन सी है दोस्तों preview pen एक बहुत ही interesting feature है और जादा तर लोगों ने इसे outlook में ही देखा होगा पर Gmail पर भी preview pen के सुविधा उपलब्ध है पर ये बास जादा तर लोगों को पता नहीं होती है preview pen आपके Gmail inbox का एक additional part है जिसे आप inbox के right side में देख सकते हैं हाला कि आम तोर पर जब आप multiple email पर काम करते हैं तो सबसे पहले आपको email open करना पड़ता है और फिर back जाना पड़ता है और अगला email open करना पड़ता है पर preview pen के जरीए आप अपने सारे emails को आसानी से एक साथ देख सकते हैं और multiple emails पर काम भी कर सकते हैं यहाँ आपको बार-बार back जाने की ज़रत नहीं पड़ती है mail preview enable करने के लिए right side में दिये setting icon पर click करके setting में जाएं और अब laps tab पर जाएं और नीचे दिये search box में preview pen type कीजिए फिर enable को select करके save changes पर click करें अब Gmail reload होगा और right side में आपको एक नया icon दिखेगा यहाँ आप drop down menu button पर click करें और अब horizontal या vertical split में से कोई भी एक option आप choose कर सकते हैं पर हम आपको vertical split select करने की सलाद देंगे जो कि ज़्यादा आसान है दोस्तों आप सब को Gmail star के बारे में तो पता ही होगा पर जादा तर लोग ऐसे हैं जिनने स्रिफ yellow star के बारे में पता है पर Gmail में yellow star के अलावा भी काफी सारे colorful star हैं जो बहुत ही useful है बाकी colorful stars को enable करने के लिए आप right side में दिए setting icon को click करें फिर general tab में जाए और scroll करने पर आपको star section मिलेगा यहां आपको colorful star को in use section में drag and drop करके इन्हें enable करना है और अब नीचे दिए save changes पर click करें अब आप mail के साथ दिए star icon को multiple time click करके different star में से कोई भी एक color का star सिलेक्ट कर सकते हैं for example important mail के लिए आप yellow color सिलेक्ट करिए urgent mail के लिए red color और जिन mail पर काम हो चुका है उसके लिए green star Gmail में search के लिए कई सारे option है आप Gmail में message या mail को file name, date size, subject name, read or unread state, contain या person के नाम से भी search कर सकते हैं उधारन के लिए अगर आपकी file 5MB से बड़ी है तो आप search box में larger quorum 5MB टाइप करके सर्च करें या file type PDF सर्च करने के लिए आप file name, quorum, PDF टाइप करके भी सर्च कर सकते हैं ये feature Gmail app में भी काम करता है और advanced search option के लिए आप search box के साथ दिए drop down button पर click करे यहाँ पर mail भेजने वाले का नाम, subject और emails के कुछ important what इत्यादी parameters के जरिए भी आप mail को search कर सकते हैं Friends, अगर आपको रोज धेरो emails आते हैं और आप अपने iPhone, iPad या Android smartphone में आने वाले notifications से परिशान हो रहे हैं तो यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा feature है जहां स्रिफ specific label के notifications को ही आप activate कर सकते हैं और बेवज़ा आने वाले notifications से छुटकारा पा सकते हैं इस feature को enable करने के लिए आप अपने Android smartphone की Gmail app की setting में जाए और manage label पर tap करें यहाँ आप different types के label में जाकर label notification को enable और disable कर सकते हैं कभी-कभी email type करते समय आपसे गलती से send button क्लिक हो जाता है और wrong person को mail send हो जाता है लेकिन formal mail करते समय ऐसा होने पर एक bad impression बनता है पर Gmail में undo send का एक बहुत ही अच्छा feature है जिससे accidentally send हुए mail को cancel भी किया जा सकता है पर email को undo करने के लिए ज़ादा से ज़ादा सरफ 30 second का ही time available होता है undo send को enable करने के लिए right side में दिए setting में जाए और general tab में दिए undo send पर क्लिक करें यहां आप mail cancellation के लिए time भी choose कर सकते हैं जैसे 5 second, 10 second, 20 second और ज़ादा से ज़ादा 30 second इसके बाद save changes पर क्लिक करें अब mail send करने के बाद आपको उपर की और undo का option दिखेगा जिसे press करने पर आप mail को रोक सकते हैं iOS Gmail apps में भी यह features देखने को मिलता है हाला कि Android के Gmail app में undo send का option नहीं है पर Android में confirm before setting का भी option available है जिसे on करके accidentally send हुए mail को रोका जा सकता है तो दोस्तों ये थे Gmail से related कुछ simple tricks और भी advanced level के tricks हैं Gmail से related जो हम आपको next वीडियो में बताएंगे तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस तरह के take update के लिए आप हमें like and comment करने के साथ subscribe करना ना भूले और इस वीडियो को देखने के लिए आप सब का शुक्रिया